Hello students, welcome back to Sachin math classes. जो हमारा एमएससी का मैथ चल रहा है mechanics of solid, इसके ऊपर आज हमारा लेक्चर नंबर 32 है बेटा। इससे पहले के लेक्चर जितने भी हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट दी हुई है, आप जाके देख सकते हो। और एमएससी के बहुत सारे मैथ में कंप्लीट करा चुका हूँ, उनकी लिस्ट भी नीचे प्लेलिस्ट में दी हुई है, जाके देख सकते हो। अगर नोट्स चाहिए तो नीचे टेलीग्राम चैनल का दिया हुआ है लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में, जाके वहाँ भी आप ले सकते हो। आज का टॉपिक क्या है बेटा हमारा, मिनिमम एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी पढ़ा, मैंने मिनिमम एनर्जी प्रिंसिपल पढ़ाया था आपको, ठीक है बेटा। जो मिनिमम एनर्जी प्रिंसिपल पढ़ाया था वहीं से ही हमारी उसकी एप्लीकेशन चल रही थी। एक एप्लीकेशन मैंने पढ़ा दी थी, दूसरी एप्लीकेशन है आज deflection of a centre line of a beam. या आ जाता है, इसका दूसरा नाम है drive Euler equation of deflection of a centre line of a beam. यहाँ उलर इक्वेशन भी आ जाता है बेटा। तो उलर इक्वेशन आता है ना, यहाँ पे लिखा हुआ, ये सब में आएगा, तीन तीन एप्लीकेशन है, तीनों में लिखा हुआ आ सकता है। मैं पहले में बताया था क्यों, क्योंकि यहाँ पे इस इक्वेशन का यहाँ पे यूज होगा। तो मैंने आपको सीओबी मैथ पढ़ाया था, उस मैथ में भी इसका यूज हुआ था, वो यहीं से सारा दिखाया हुआ है। यहाँ पे ज़्यादा कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, एक फॉर्मूला है बस, आपको उतना ही याद रखना है, ठीक है। इस टॉपिक को शुरू करते हैं, बहुत ही अच्छा टॉपिक है। क्या करना है हमें, कंसिडर करना है बीम, जिसका क्रॉस सेक्शन क्या है हमारा कांस्टेंट रहेगा और लेंथ क्या रहेगा, अलोंग एक्स एक्सिस रहेगा। सिंपल सी बात, एक बीम कंसेप्ट करना है, उसका जो क्रॉस सेक्शन लेंगे वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा। एक लेंथ लेंगे वो किसके अलोंग रहेंगी, हमारी एक्स एक्सिस के अलोंग रहेगी। उसके बाद क्या बोला, further consider the beam is bent by the transverse load. जो बीम है वो बेंट होगी किसमें, ट्रांसवर्स लोड। ट्रांसवर्स लोड क्या रहेगा, P is equal to F X, जो कि क्या है, per unit length of the beam. और हम अज्यूम कर लेते हैं जो शेयरिंग स्ट्रेस रहेगा, क्या रहेगा, शेयरिंग स्ट्रेस रहेगा, वो क्या रहेगा, नेग्लिजिबल रहेगा as compare to textile tensile stress के। अभी इधर क्या बोल दिया इसने, जो शेयरिंग स्ट्रेस है बेटा वो क्या रहेगा, नेग्लिजिबल रहेगा, किसके कंपेयर में, टेंसाइल स्ट्रेस के कंपोनेंट में। तो हमारा जो टेंसाइल जो टेंसाइल स्ट्रेस है along the axis of the beam is given by, तो किसके इक्वल हो जाएगा, T X X is equal to capital M Y upon I. यहाँ पे एम क्या है बेटा, magnitude of the moment of couple, और आई क्या है, area of moment of inertia about X axis. अभी ये हो गया हमारा यहाँ से, तो हमारा इसके कंपेयर में स्ट्रेन क्या होगा, ये तो क्या सीखा हमने, स्ट्रेस था टेंसाइल। अब स्ट्रेस नहीं, स्ट्रेन निकाले तो ई एक्स एक्स किसके इक्वल होगा हमारा, T X X upon E के। ई हमारा क्या है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। अब जो टी इसमें जो यहाँ से किसकी वैल्यू आई थी, टी एक्स एक्स की क्या वैल्यू आई थी, एम वाई अपॉन आई, यहाँ पे पुट कर दो, क्या है, एम वाई अपॉन आई। यहाँ पे हमने इसकी वैल्यू पुट कर दिया, T X X upon E की जगह वैल्यू पुट कर दिया M Y upon I, E value आ गई ई एक्स एक्स की। अभी सभी को पता है strain energy density function continuous आप पढ़ते हुए आ रहे हो, डब्लू इसके इक्वल होता है half of T I J E I J. अभी यहाँ पे बेटा T I J E I J में नहीं ले रहे, यहाँ पे एक्स एक्स और एक्स एक्स में ले रहे हैं, तो आई की जगह क्या, आई और जे की जगह क्या हो जाएगा, एक्स एक्स। सिमिलरली यहाँ भी क्या हो जाएगा, एक्स एक्स। अब यहाँ से आपने टी एक्स एक्स की वैल्यू भी पढ़ ली और ई एक्स एक्स की वैल्यू भी होगी दोनों। टी एक्स एक्स की पिछले पेज पे पढ़ी थी आपने, यहाँ पे ये दोनों वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो, दोनों वैल्यू पुट, टी एक्सेस की वैल्यू क्या थी M Y upon I, E axis की वैल्यू क्या थी M Y upon I E, कर दिया तो एम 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 स्क्वायर हो गया, वाई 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 स्क्वायर हो गया, आई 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 स्क्वायर हो गया, ई हो गया, हाफ हमारा आगे था। तो डब्ल्यू की वैल्यू क्या हो गई half M square Y square upon I square E हो गया हमारा, ये हो गई डब्ल्यू की वैल्यू। अब क्या निकालना बेटा, उसके बाद हमें निकालना strain energy per unit length निकालना है। तो वो किसके होता है U is equal to integrate W eta. अब डब्ल्यू की वैल्यू क्या है, अभी आपने निकाली है half of M square Y square upon I square E d eta. यहाँ से हमें किसका इंटीग्रेशन करना है, वाई का, वाई डी नीटा का। इसको हम किसके इक्वल, ये किसके इक्वल होता है बेटा हमारा आई के इक्वल होता है। तो हमने इसको किसके इक्वल ले लिया आई, तो एक आई से एक आई कैंसिल हो गया, नीचे कितना बच गया एक आई, तो डब्ल्यू किसके इक्वल हो गया half M square upon I E के इक्वल हो गया हमारा यहाँ पे। अभी हमारा पता है ये ऊलर बर्नौलीज लॉ या रिलेशन है, इससे हमें पता है कि एम किसके इक्वल होता है minus E I Y double dash. यहाँ पे इस एम की वैल्यू ये पुट कर दो, पुट किया तो हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा नेगेटिव साइन पॉजिटिव हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर है, तो क्या बच जाएगा ई आई स्क्वायर, ई आई का स्क्वायर, देखो यहाँ पे E square I square Y double dash square, नीचे क्या है टू ई आई, एक आई से एक आई कैंसिल हो जाएगा, एक ई से ए, तो क्या बच जाएगा यहाँ पे E I Y double dash का स्क्वायर अपॉन में टू। ये यू की वैल्यू आ गई बेटा हमारी। तो टोटल स्ट्रेन एनर्जी निकालना पड़े हमें ऑफ the beam, तो क्या हो जाएगा U is equal to integral zero से L half E I Y double dash हो जाएगा हमारा डी एक्स। अब देखो आगे यहाँ पे अभी हमारा जो पोटेंशियल एनर्जी से गिवन है, जो पोटेंशियल we किसके इक्वल होता है U minus integral over zero से लेके L F X Y X D X, ये मैंने प्रूव कराया था बेटा आपको पोटेंशियल एनर्जी थ्योरम में, मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी थ्योरम में। तो वहां से ये यू की वैल्यू तो हमने अभी निकाल ली, ये यू की वैल्यू ये है हमारी, ये वैल्यू यहाँ पे रख दो, ठीक है, ये हमारी हो गई। दोनों में से D X D X common है, कॉमन निकाल दिया बाहर। अभी यहाँ हमारा एफ एक्स क्या है बेटा, ट्रांसवर्स लोड है, वाई एक्स क्या है हमारा, ट्रांसवर्स डिफ्लेक्शन है बेटा, ट्रांसफर एफ एक्स क्या है, ट्रांसवर्स लोड है हमारा, जो हमने लोड डाल रखा है, और ये क्या है, ट्रांसवर्स डिफ्लेक्शन है हमारा। अब बेटा ये क्या आ गया, फंक्शनल। देखो एफ यहाँ पे ध्यान देना, ये देखो ये क्या है, एक फंक्शनल बन गया हमारे पास, जो कि किस फॉर्म में है, X Y Y double dash, किसके इक्वल है, half E Y double dash का square minus F X Y X, ये बन गया बेटा। ये क्या बन गया, अंदर वाले को हमने क्या मान लिया, एक फंक्शनल, क्या मान लिया, फंक्शनल। अब फंक्शनल को किससे स्क्वायर करते हैं बेटा, ये मैंने सी ओ बी मैथ में आपको पढ़ाया था, इसके लिए ऊलर इक्वेशंस होता है। यहाँ पे पिछले लेक्चर में क्या था, वाई डैश था, तो उसके लिए अलग ऊलर इक्वेशन होता है, तो डबल डैश आ गया, तो पहले वाले लेक्चर में यहाँ तक इक्वेशन ली थी हमने, क्योंकि वहाँ डबल डैश था, सिंगल डैश था, यहाँ क्या गया डबल, तो इसमें ये ऐड कर दिया। इससे अगले लेक्चर में जब आप मेम्ब्रेन वाला पढ़ोगे इसमें थर्ड आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या कर देंगे, डी Cube upon d x square curly f upon curly y triple dash is equal to zero, ये हो जाएगा। बस इस इक्वेशन में जब डबल डैश आ जाए तो यहाँ तक लेना, ट्रिपल आ जाए तो ट्रिपल ऐड कर दो, फोर्थ आ जाए तो फोर्थ। अगले मेम्ब्रेन वाला मैं नोट्स में दे दूंगा, उसमें आपको देखना है। अभी हमने क्या कर लिया, इसको फंक्शनल ऐड कर लिया था। अभी हमें किस किस की वैल्यू चाहिए, curly f upon curly y minus ये डी बाई डी एक्स है बेटा, ये याद रखना, अंदर वाले करली है, ये करली है, ये d square upon d x square है यहाँ पे याद रखना, ये curly f upon curly y है। यहाँ से curly f upon curly y की वैल्यू निकालो, वाई देखो वाई है इसमें, वाई डबल डैश है, वाई नहीं है तो ये जीरो हो गया, minus f x as it is, y का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा बेटा वन, तो माइनस एफ एक्स बच गया यहाँ पे। अगला किसका निकालना है, curly f upon curly y dash निकालना है, तो वाई डैश इसमें है ही नहीं तो जीरो हो गया। अब अगले में निकालना curly f upon curly y double dash, double dash यहाँ इसमें तो है नहीं, ये तो जीरो होगा, यहाँ है तो यहाँ half E I two y double dash और वाई डैश का क्या डबल क्या हो जाएगा वन, तो टू से टू कट गया, E one y double dash, E one E I y double dash, सारी वैल्यू पुट कर दो, इसकी जगह एफ एक्स किया, इसकी जगह जीरो किया तो ये पूरा जीरो हो गया, plus d square d x square E I double dash is equal to zero. अब ई वाई कॉन्स्टेंट है, बाहर ले लो, इसका एक्स स्क्वायर के रिस्पेक्ट में करेंगे तो डबल दो बार करना है तो स्क्वायर है तो चार बार डिफरेंशिएशन हो जाएगा, दो बार और होगा तो क्या हो जाएगा वाई की power fourth, negative sign common ले लिया, दूसरी साइड भेज दिया, तो ये क्या होगा, it is the differential equation for deflection y x of the elastic of the string. ये था हमारा आज का टॉपिक बेटा। अभी इसकी एक एप्लीकेशन और deflection of a elastic membrane बेटा, ये भी बहुत ही अच्छी है, आज तक आपके एग्जाम में आई नहीं है, बट इसको करके जाना है, कहीं नहीं पता एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से 99% ये एप्लीकेशन भी मेरी तरफ से इंपॉर्टेंट है, इसको करके जाना, आई नहीं है, ज़्यादा कुछ है भी नहीं, इसमें सेम इक्वेशंस बनेगी बेटा, ये हमारा रहेगा और इसमें सेम उलर जो इक्वेशन है वो बनेगी हमारी इस प्रकार से। इसमें बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, इसको मैं रिक्वेस्ट करूँगा करके जाना। और भी मैं आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे बता देता हूँ। ओनली आर एस हंड्रेड रुपीज़ में नोट्स अवेलेबल है, प्लस ये वीडियो लेक्चर्स आपको प्रोवाइड करा देंगे, प्लस में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी आपको रेडी हो रहे हैं धीरे धीरे, वो भी प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। किस किस के ordinary differential equation, partially differential equation, इसी में सीओबी मैथ भी है, ठीक है, इसमें मैकेनिक्स मैथ भी इंक्लूडेड है, ठीक है। इसमें तीन मैथ आपके एक ही कुछ यूनिवर्सिटियों में, तो मैंने उसी के हिसाब से रेडी किया है, ये मैथ रेडी है। डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के नोट्स अवेलेबल हैं, integral equation and boundary value problem मैंने कंप्लीट करा दिया है, और mechanics of solid भी अप्रोक्सीमेट कंप्लीट हो गया है। उसके बाद fluid mechanics and seismology math भी कंप्लीट हो गया है। उसके बाद Complex Analysis कंप्लीट है। उसके बाद रियल एनालिसिस के ओनली नोट्स अवेलेबल है, ठीक है। ये इतने सारे मैंने यहाँ पे कंप्लीट करा दिया है, जो कि बहुत ज़्यादा डिमांड तो इन मैथों की आ रही थी टू नंबर से सिक्स नंबर तक, जो कि मैंने अप्रोक्सीमेट इनका सेवेंटी परसेंट वेटेज कंप्लीट करा दिया है। अब मैं दोबारा से लेक्चर्स लेना शुरू किया था क्योंकि इसके लेक्चर्स कुछ रह गए थे। एक बार तो मैंने इनका जो बच्चों बोले थे कि सर सारे करा दो, सारे करा दो, तो उनका सेवेंटी परसेंट वेटेज कंप्लीट कराया था। अभी जो थर्टी परसेंट बचा हुआ है उसमें से ट्वेंटी परसेंट मैं अभी फिर दोबारा से एक बार सभी मैथों का लूँगा, लास्ट में टेन परसेंट दोबारा से कराएंगे। तो धीरे धीरे सब मैथों को हम कंप्लीट करते हुए चल रहे हैं क्योंकि सब यूनिवर्सिटी में सब सिलेबस को लेकर चलना है हमें। तो हंड्रेड रुपीज़ में अवेलेबल है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, या आप eight six eight five zero seven zero three five eight पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो नोट्स के लिए, व्हाट्सएप ओनली। हो सके तो टेलीग्राम पे कांटेक्ट करने की कोशिश करना, वहाँ जल्दी रिप्लाई मिलेगा आपको। ठीक है, तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.